हेलो डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Dular में। बच्चों, ये Class 6 का मैथ चैप्टर 5 है। आप देख रहे हैं यहाँ पे चैप्टर 5, और इसका इंट्रोडक्शन हम पहले देख लेते हैं, क्योंकि हम लोग इस चैप्टर को Solve करने वाले हैं, तो थोड़ी सी जानकारी इसके बारे में हम लोग प्राप्त कर लेते हैं। सबसे पहले इंट्रोडक्शन दिया हुआ है और सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है all the shapes we see around us are formed using curve और लाइंस। हम लोग अपने चारों ओर बहुत सारे शेप्स देखते हैं, या तो वो लाइन से बने हुए हैं, सीधी लाइन से, या कर्व्स मतलब टेढ़े लाइन से बने हुए हैं। We can see corner, edge, plane, open curve and close curve in our surroundings. और अपने चारों ओर हम लोग बहुत सारा या तो कोना देखते हैं, किनारा देखते हैं, एज, एज मतलब किनारा हो गया, प्लेन जब समतल जो होता है उसको देखते हैं, ओपन कर्व्स खुला कर्व्स लाइन देखते हैं, बंद कर्व्स लाइन देखते हैं। इस तरह से और क्या दिया हुआ है यहाँ, लाइन सेगमेंट हो गया, angles, triangles, polygon and circles, बहुत सारे शेप है इस तरह से। लाइन सेगमेंट, एंगल्स, एंगल्स कोण जिसको बोलते हैं, त्रिभुज और बहुभुज जिसको बोलते हैं, पॉलीगॉन्स मतलब बहुभुज, और जिसमें से ट्रायंगल से लेके कई शेप जो उसके अंदर आ जाता है। सर्कल हो गया जो बिल्कुल ही गोलाकार रहता है। इस तरह से बहुत सारे शेप हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मेजरिंग लाइन सेगमेंट, जो लाइन सेगमेंट हम लोग को दिखाई देता है किसी भी शेप में, तो हम उसको कैसे मापते हैं, यहाँ मापने के बारे में बतलाया गया है। तो हम लोग उसको देखकर अंदाज़ा लगा लेते हैं कि ये बड़ा है, ये छोटा है। इस तरह से कई बार वो इक्वल, लगभग लगभग इक्वल होते हैं, थोड़ा सा छोटा बड़ा होता है, तो हम उसको देखकर नहीं बतला सकते कि वो छोटा है या बड़ा है। तो उसको फिर हम मापते हैं कि आखिर उसका एक्यूरेट लेंथ क्या है। तो इस तरह से यहाँ मापने के बारे में बतलाया गया है। तो सबसे पहले यहाँ पे मापने के लिए हम रूलर का यूज़ करते हैं। हम लोग पढ़ाई लिखाई में जितना भी चीज़ें दिया जाता है उसमें बड़ा बहुत नहीं रहता है, तो उसको हम लोग रूलर का यूज़ करते हैं या डिवाइडर का यूज़ करते हैं। तो रूलर में मिस्टेक्स होने की संभावना होता है, डिवाइडर एक्यूरेट लेंथ जो होता है उसको बतला देता है, क्योंकि इसमें जो दो शार्प पॉइंट होते हैं वो इधर उधर जाने नहीं देता है और एक्यूरेट लेंथ क्या होता है उसका पता चल जाता है। यहाँ देखिए, यहाँ पे बतलाया गया है पोजिशनिंग एरर। अगर आप साइड होकर देखते हैं, तिरछे तरफ से देखते हैं, इधर से या इधर से, यहाँ पे लिखा हुआ है रॉन्ग आई पोजीशन, ये गलत तरीका है देखने का। और ये भी आप बिल्कुल सीधा होकर देखिए, तभी जो है आपका एक्यूरेट पॉइंट जो है लेंथ वो पता चलेगा कि कितना लंबा है। इसीलिए यूज़ किया जाता है डिवाइडर का। इस तरह से डिवाइडर यूज़ कर सकते हैं। और इससे संबंधित यहाँ पे जितनी भी बातें बतलाई गई है उससे संबंधित एक्सरसाइज 1 दिया हुआ है। जब इसको आप Solve करेंगे तो इसकी और ज़्यादा बातें समझ में आएंगी। उसके बाद यहाँ पे एंगल्स के बारे में बतलाया गया है। एंगल्स, एंगल्स मतलब हो गया कोण। तो कोण अलग-अलग तरह के कोण होते हैं, जिसमें से यहाँ दो नाम लिखा हुआ है, right and straight. Right angle होता है जो 90 डिग्री का होता है और स्ट्रेट एंगल होता है जो 180 डिग्री का होता है। और यहाँ पे ईस्ट वेस्ट साउथ नॉर्थ इस तरह से डायरेक्शन दिखाते हुए बतलाया गया है। अगर हम नॉर्थ से ईस्ट जाते हैं तो एक राइट एंगल चलते हैं हम लोग, इस तरह से यहाँ बतलाया गया है। और क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज मतलब घड़ी जिस प्रकार से घूमती है उसको क्लॉकवाइज बोलते हैं, और घड़ी का उल्टा अगर हम लोग लेते हैं तो उसको बोलते हैं एंटी क्लॉकवाइज। इस तरह से लिखा हुआ है। इसको जब एक्सरसाइज को आप सॉल्व करेंगे तो और ज़्यादा समझ में आएगा। प्लस मैं वहाँ भी आप लोगों को बतलाते जाऊँगा। यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ एन से लेके एस तक अगर चलता है, ये लाइन दिया हुआ है, एन से लेकर एस तक चलता है तो एक स्ट्रेट एंगल के बराबर वो चलता है। ये हो गया स्ट्रेट एंगल। क्या होता है, वो सीधा एक लाइन होता है और वह 180 डिग्री का होता है। इस तरह से यहाँ दिया गया है कंप्लीट एंगल। एक कंप्लीट एंगल होता है जो जहाँ थे वहाँ से चलते हुए फिर वहाँ पहुँच जाते हैं, तो फिर वो उसको बोला जाता है कंप्लीट एंगल, जो कि 360 डिग्री का होता है। इस तरह से एंगल अलग-अलग होता है। और इसके आगे एंगल्स में और दो तीन नाम दिया हुआ है यहाँ पे, एक्यूट, ऑब्ट्यूज एंड रिफ्लेक्स। तो एक्यूट एंगल क्या होता है, जीरो डिग्री से 90 डिग्री के बीच जो एंगल होता है उसको एक्यूट एंगल कहा जाता है। ऑब्ट्यूज एंगल 90 के बाद 90 से अधिक और 180 डिग्री से कम, वो एंगल जो होता है उसको ऑब्ट्यूज एंगल बोला जाता है। और रिफ्लेक्स, रिफ्लेक्स एंगल होता है 180 डिग्री से ज़्यादा और 360 डिग्री से कम, इस तरह का ये एंगल है। तो अभी मैं बतला दे रहा हूँ, हालांकि आप लोगों को याद नहीं रहेगा, और फिर मैं जब बनाऊँगा इसको सॉल्व करूँगा उस समय भी मैं बतलाते जाऊँगा ताकि आप लोगों को दिमाग में आ जाए और आप लोग समझ जाए इसको। इसके अलावा आपको मैथ में ये सब मिलता ही रहेगा, इसीलिए आप लोगों को याद होना श्योर है, याद हो जाएगा। बिल्कुल भी ये मत समझिए कि मैं नहीं सीख पाऊँगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। यहाँ पे बतलाया गया है, ये जो रूफ दिखाया गया है, सीसो हो गया, ये ओपनिंग बुक हो गया, तो ये किस तरह के एंगल बनते हैं। इतना बुक अगर खुला हुआ है तो किस तरह के एंगल बना, ये सीसो में यहाँ पे कितना एंगल बना, और यहाँ पे दिखाया गया है यहाँ पे कितना एंगल बना। तो यहाँ पे इसका और पिक्चर दिया हुआ है यहाँ पे। तो यहाँ पे जो है ये रूफ जो बना है ऑब्ट्यूज एंगल बना है इसमें, और यहाँ भी ऑब्ट्यूज एंगल बना है। इसके अलावा ये वॉच दिखा कर यहाँ बतलाया गया है, जैसे कि यहाँ 12 से लेकर 6 तक चला तो 180 डिग्री, और उससे भी आगे चल गया, यहाँ पे चल गया तो इसका मतलब है यहाँ से यहाँ तक घूमते हुए आया तो 180 डिग्री से ज़्यादा चला गया, इसका मतलब है कि ये रिफ्लेक्स एंगल बतला रहा है। उसके आगे यहाँ उससे संबंधित क्वेश्चन दिया हुआ है एक्सरसाइज 5.3। इसके बाद यहाँ पे बतलाया गया है मेजरिंग एंगल्स। तो एंगल्स को हम लोग कैसे पता करेंगे, कैसे मापेंगे कि वो कितना डिग्री का एंगल है। तो एंगल्स को हम लोग डिग्री में पढ़ते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है each part is a degree, we write 360 degree. तो इस तरह से हम लोग डिग्री में एंगल को पढ़ते हैं। तो एंगल को मापने के लिए हम लोग प्रोटेक्टर यूज करते हैं। यहाँ पे देख रहे हैं इस तरह का प्रोटेक्टर जो होता है, आप इंस्ट्रूमेंट बॉक्स जब खरीदेंगे तो उसमें रहता है, और इसको चांद भी लोग बोलते हैं। तो यहाँ पे मेजरमेंट लाइन दिया रहता है, इसके द्वारा आप माप सकते हैं, और जहाँ ज़रूरत पड़ेगा क्वेश्चन सॉल्व करते समय मैं आप लोगों को माप कर दिखाऊंगा।
नेक्स्ट पॉइंट दिया हुआ है परपेंडिकुलर लाइंस। तो एक लाइन जब एक दूसरे को काटते हैं, दूसरे लाइन को जब काटता है तो परपेंडिकुलर लाइन वहाँ पे बनता है, लेकिन ध्यान रहे कि इस प्रकार से काटना है। यहाँ पे जैसे दिया गया है इस प्रकार से काटना है कि ये 90 डिग्री का एंगल बनना चाहिए। यहाँ पे, यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बनना चाहिए, तभी वो परपेंडिकुलर कहलाएगा, अदरवाइज फिर इंटरसेक्टिंग लाइन कहा जाएगा उसको। यहाँ पे दिया हुआ है क्लासिफिकेशन ऑफ ट्रायंगल्स, मतलब ट्रायंगल जो होते हैं अलग-अलग प्रकार के होते हैं और उसको अलग-अलग उसको हमको पढ़ना पड़ता है, समझना पड़ता है। तो यहाँ पे बतलाया गया है किस तरह से वे अलग होते हैं। यहाँ पे किस बेस्ट पे ट्रायंगल्स को डिफरेंट डिफरेंट बतलाया जाता है। यहाँ पे दिया हुआ है naming triangles based on sides, sides के बेस्ट पे जो है उसका अलग-अलग नाम दिया गया है। ये triangle having all three unequal side is called a scalene triangle, जिसका तीनों साइड जो है अनइक्वल हो तो उसको स्केलन बोला जाता है। आइसोसेलेस ट्रायंगल जिसका दो साइड इक्वल हो और एक साइड अलग हो तो उसको आइसोसेलेस ट्रायंगल बोला जाता है। और इक्विलेटरल ट्रायंगल मतलब तीनों साइड जिसका इक्वल हो। इस तरह से एंगल के बेस्ट पे भी उसका नाम दिया गया है। सभी एंगल 90 डिग्री से कम हो उसको एक्यूट एंगल ट्रायंगल बोला जाता है। और जिस ट्रायंगल का एक एंगल जो है 90 डिग्री का हो उसको राइट एंगल ट्रायंगल बोला जाता है। और जिस ट्रायंगल का एक एंगल जो है 90 डिग्री से ज़्यादा हो उसको ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल कहा जाता है। इस प्रकार से साइड के बेस्ट पे तीन ट्रायंगल और एंगल के बेस्ट पे तीन ट्रायंगल, छह ट्रायंगल क्लासीफाई किया गया है यहाँ पे। इससे संबंधित क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है 5.6 में। इसके आगे 5.8 क्वाड्रिलेटरल, क्वाड्रिलेटरल मतलब सीधा समझना है जिसमें चार कोना होता है। ये क्वाड्रिलेटरल if you remember, अगर आप लोगों को याद होगा क्योंकि पहले भी पढ़ चुके हैं, it is a polygon which has four sides. यह एक पॉलीगॉन है और जिसका चार कोना होता है, चार भुजा होता है। यहाँ पे ये पिक्चर दिया हुआ है, यहाँ पे ये क्वाड्रिलेटरल है, इसमें चार साइड्स है और चार एंगल्स है, तो इसको पॉलीगॉन भी कहा जाता है। यहाँ पे अलग-अलग प्रकार के आपको क्वाड्रिलेटरल मिलेगा। यहाँ पे शेप दिखाया गया है, जैसे कि आपके इंस्ट्रूमेंट बॉक्स में इस तरह का एक ट्रायंगल शेप होगा। अगर आप दो ट्रायंगल शेप इस तरह के ही ट्रायंगल शेप को मिला देते हैं तो आप जो आकृति मिलता है उसको रेक्टेंगल कहा जाता है। और एक इस तरह का ट्रायंगल शेप होगा इंस्ट्रूमेंट बॉक्स में, अगर इसको डबल कर देते, दो, दो ठो मिला देते हैं इस तरह से, तो उसको स्क्वायर कहा जाता है, स्क्वायर बन जाता है। उसके बाद इस तरह का जिससे आप रेक्टेंगल बनाए थे उसको आप इधर से उल्टा उल्टा करके मिला देते हैं तो ये जो शेप बनता है इसका नाम है पैरेललोग्राम। उसके बाद जिससे आप स्क्वायर बनाए थे अगर उसको चार शेप मिला देते हैं इस तरह से तो ये बन जाता है, इसका नाम है रेम्बस। यहाँ पे देख रहे हैं ये रेम्बस है।
इसके आगे यहाँ पे ये देखिए एक शेप और दिया हुआ है। ये शेप इस तरह से मिलाना है, ये जो आप रेक्टेंगल पहले बनाए हैं और उसके बाद जिससे आप स्क्वायर बनाए हैं उसको इस तरह से मिला देना है। तो यहाँ पे जो आकृति आपको मिलेगा उसका नाम है ट्रिपेजियम। ये इस तरह से होता है और यहाँ पे एक टेबल बना दिया गया है, इस पे एस नो करके मिलाना है आप लोगों को। आप लोग इसको डिटेल से पढ़कर देख लेंगे। इसके बाद आ गया पॉलीगॉन्स। तो पॉलीगॉन्स में जितने भी आकृति हम लोग देखें वो भी आता है, लेकिन पॉलीगॉन्स में क्या होता है वो भी आता है और दूसरा भी चीज़ आता है। तो कितना सारा आता है, थ्री जो साइड्स, थ्री साइड्स मतलब ट्रायंगल से लेके आगे जितना भी बढ़ेगा वो सारे जो है पॉलीगॉन्स में आता है। ये दिया हुआ है, यहाँ पे ट्रायंगल हो गया जिसमें आता है क्वाड्रिलेटरल चार साइड, पाँच के लिए पेंटागॉन, इस तरह से यहाँ पे आकृति दिया हुआ है। और जिसमें छः साइड होता है उसको हेक्सागोन बोलते हैं, जिसमें सेवन साइड होता है उसका भी एक नाम होता है, एट साइड, नाइन, नाइन और टेन साइड तक दिया रहता है। तो यहाँ पे आपके बुक में नहीं दिया हुआ है, तो जितना दिया हुआ है आप अभी उतना जानें उतना काफ़ी है। तो इस तरह से ये जो शेप बना हुआ है इसका एक साइड जो है यहाँ से यहाँ देखते हैं, यहाँ से यहाँ देखते हैं, तो ये साइड जो है अनइक्वल है, बराबर नहीं है। तो इसका जो है इसको बोला जाएगा हेक्सागोन, लेकिन इससे पहले इरेगुलर हेक्सागोन हो जाएगा, इरेगुलर हेक्सागोन इसका नाम दिया जाएगा। और अगर इसका साइड सारा साइड जो है इक्वल हो तो फिर उसको रेगुलर हेक्सागोन नाम दिया जाएगा या फिर रेगुलर पेंटागोन, इस तरह से नाम दिया जाएगा। उसके बाद थ्री डी शेप यहाँ पे दिया हुआ है, ये हो गया जैसे कि यहाँ पे ये फुटबॉल दिया हुआ है और ये फुटबॉल लीजिए स्फेयर, स्फेयर एक गोला के रूप में होता है स्फेयर। उसके बाद ये आइसक्रीम जो है कोन के रूप में हो गया, ये शेप जो है इसको कोन बोला जाता है, इस शेप को सिलेंडर बोला जाता है। और ये बक्सा जो दिखाई दे रहा है आपको ये क्यूबाइड, क्यूबाइड शेप में है, ये क्यूब शेप में है, डाइस, और यहाँ पे ये पिरामिड शेप में है। इससे संबंधित आपको क्वेश्चन आगे मिलेगा। इसमें क्या चीज़ हमको सीखना रहता है, यहाँ पे फेसेस होता है, एज होता है एंड वर्टिसाइस होता है। तो यहाँ पे ये इस तरह से दिखाया गया, फेसेस कौन होता है, फेस ये जो चपटा भाग है यहाँ पे इस तरह से दिखाई दे रहा है, इस तरह से दिखाई दे रहा है, तो इसको फेस बोला जाता है। उसके बाद ये किनारा जो होता है, जो एक फेस दूसरे फेस जहाँ पे मिलते हैं वो किनारा हो गया, तो उसको एज बोला जाता है। उसके बाद इसका कोना भी बनता है, तो कोना जो हम देखते हैं इसको वर्टेक्स बोला जाता है। और एक शेप यहाँ पे दिया हुआ है डिफरेंट शेप, इसको प्रिज्म बोला जाता है। और पिरामिड शेप हो गया, यहाँ पे इस पिरामिड शेप दिया हुआ है। यहाँ पे जैसे कि ये क्यूबाइड दिया हुआ है और इसका फेस बतलाया गया है, एज बतलाया गया है और कॉर्नर बतलाया गया है, जिसको वर्टाइसेस बोलते हैं। तो इस तरह से यहाँ पे खाली जगह दिया गया है, जैसे इसका भी आपको फेस वगैरह निकालना है, edge, face, faces, edge and vertices, इसका आपको निकालने के लिए कहा जा रहा है। और यहाँ पे इसमें भी निकालने के लिए कहा जा रहा है, तो आप इसको गिन कर निकाल सकते हैं। वैसे तो मैं आप लोगों को सारा एक्सरसाइज सॉल्व करके दूंगा ही। तो आइए हम लोग इसमें एक्सरसाइज 5.1 को क्लियर करते हैं। डियर स्टूडेंट्स, हम लोग आ चुके हैं पेपर पे और हम लोग इसको यहाँ पे एक्सरसाइज 5.1 सॉल्व करेंगे।
देखते हैं यहाँ पे क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। सबसे फर्स्ट में question number one, what is the disadvantage in comparing line segments by mere observation. Mere observation मतलब सिर्फ आप अवलोकन करके, मतलब देखकर आप लाइन कंपेयरिंग किस तरह से करेंगे या उसका क्या नुकसान होता है। जैसे पे कंपेयरिंग, जो लाइन कंपेयरिंग आप करते हैं देखकर, तो उसका क्या नुकसान होता है। तो सीधा सा बात है, अगर देखकर हम कंपेयर करें तो गलती होने की संभावना होता है। अगर हम एक लाइन लेते हैं, ये लाइन लेते हैं और ठीक ये लाइन लेते हैं, तो फिर पता नहीं चलेगा कि इसमें से कौन छोटा है कौन बड़ा है, माइनर डिफरेंस है ये। तो इसमें क्या होता है कि आप देखकर पता नहीं कर सकते, तो इसीलिए ऑब्जर्वेशन से गलती होने की संभावना होता है। तो इसको हम लिख सकते हैं, पेपर ले लेते हैं यहाँ पे और क्वेश्चन नंबर वन यहाँ ले लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन ये हो जाएगा इसका आंसर। हम इस प्रकार से लिख सकते हैं, it may be chance of error, गलती होने की संभावना है ड्यू टू इम्प्रॉपर व्यूइंग, क्योंकि अगर हम गलत अंदाज़ा लगा लेते हैं, गलत अवलोकन कर लेते हैं तो गलती हो ही जाएगा। तो इस तरह से इसका आंसर एक सेंटेंस में हम लोग देख सकते हैं। दूसरा नंबर क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, why is it better to use a divider than a ruler. एक रूलर के मुकाबले एक डिवाइडर मापने के लिए क्यों उपयुक्त होता है, while measuring the length of a line segment. जब हम लोग लाइन सेगमेंट को मापते हैं तो रूलर के मुकाबले डिवाइडर क्यों ज़्यादा यूजफुल होता है। तो इसका पीछे रीज़न क्या है, और रूलर जो होता है, पोजिशनिंग, एरर पोजिशनिंग आप लोग देखे थे, क्या होता है, अगर तिरछा साइड से आप देख लिए या इधर से देख लिए तो क्या होता है, आपका जो पॉइंट में इधर उधर थोड़ा सा मिस्टेक हो जाता है। लेकिन डिवाइडर में क्या होता है, दो नुकीला पॉइंट रहता है, जो आप जिस पॉइंट पर रखते हैं वहाँ से लेके और जिस पॉइंट अगला जिस पॉइंट पर रखते हैं वहाँ तक इक्वल हो जाता है, एक्यूरेट लेंथ बतलाता है आपको। इससे क्या होता है कि आप जो लेंथ आप वहाँ दिया हुआ है उसी लेंथ को आप दूसरे जगह प्राप्त करते हैं, एक्यूरेट लेंथ होता है। इसीलिए इसका आंसर में आप लिख सकते हैं question number two, the divider can measure. Question number two के आंसर में हम ये लिख सकते हैं कि the divider can measure accurate length with its sharp points. Divider में दो शार्प पॉइंट होता है जिसके मदद से वो लेंथ को एक्यूरेट माप सकता है, इसीलिए रूलर के मुकाबले डिवाइडर ज़्यादा उपयुक्त होता है। क्वेश्चन नंबर थ्री, यहाँ पे कुछ बनाने के लिए कहा गया है, तो देख लेते हैं क्या बनाने के लिए कहा गया है। सबसे पहले क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक पढ़ना होता है। Question number three, draw any line segment. कोई भी लाइन सेगमेंट आपको बना लेना है, ए बी, ए बी बना लिए। टेक एनी पॉइंट, और कोई भी एक पॉइंट जो है सी, सी नाम का एक point lying in between A B, मतलब एक लाइन सेगमेंट जो आप बनाए हैं उसमें सी पॉइंट ठीक उसके बीचों बीच डालना है, ए बी के बीचों बीच। Measure the length of A B, B C and A C. A B, A B जो बनाने के लिए कहा गया है, सबसे पहले जैसा बनाने के लिए कहा गया वैसा बना लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री ले लेते हैं यहाँ पे, और एक ए बी लाइन सेगमेंट बनाने के लिए कह रहा है, तो एक ए बी लाइन सेगमेंट बना लेते हैं। यहाँ पे पॉइंट देते हैं ए और यहाँ पे पॉइंट देते हैं बी।
आप इसको बड़ा छोटा जैसे इच्छा हो वैसा बना सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे कुछ लेंथ लेने के लिए कहा नहीं गया है। और एक सी पॉइंट लेना है ए बी के बीच में, तो ए बी इतना लंबा है, बीच में आप मान के चलिए कि यहाँ बीच है और यहाँ पे ले लेते हैं। फिर measure the length A B, B C and A C. उसके बाद इसकी लंबाई को मापने के लिए कह रहा है ए बी मतलब यहाँ से यहाँ, उसके बाद बी सी मतलब यहाँ से यहाँ, और फिर ए सी मतलब यहाँ से यहाँ। तो मापने के लिए कह रहा, कह रहा है, तो स्केल ले सकते हैं हम लोग, एक स्केल ले लेते हैं और इसको मापते हैं। हालांकि यहाँ पे कैमरा में आप लोग को कुछ दिखाई नहीं दे रहा होगा, लेकिन मुझे दिखाई दे रहा है। यहाँ से लेते हैं और ये छः सेंटीमीटर इसका लंबाई आ रहा है यहाँ पे, यहाँ पे सिक्स सेंटीमीटर आप देख रहे हैं, अब दिखाई दे रहा है ये सिक्स सेंटीमीटर आ रहा है। तो यहाँ पे बीच में जो है थ्री पॉइंट वन, ये पॉइंट जो यहाँ पे आ रहा है वो थ्री पॉइंट वन पे या फिर थ्री रख लेते हैं, ये थ्री पे आ रहा है, ठीक है। ये आपको दिख रहा है, ये पॉइंट जो है थ्री पे है, मतलब इक्वल ये पॉइंट जो अंदाज़ा लगाया गया है वो एक्यूरेट इक्वल इक्वल लगा हुआ है। तो इसको साइड कर देते हैं। मतलब है कि यहाँ से यहाँ थ्री सेंटीमीटर, थ्री सेंटीमीटर और यहाँ से यहाँ थ्री सेंटीमीटर, थ्री सेंटीमीटर। और ये क्या हुआ, आप इधर उधर भी लगा सकते हैं, हो सकता है कि इधर लगाएंगे तो ये कम हो जाएगा और इधर लगाएंगे तो ये कम हो जाएगा। अपने अंदाज़ा से आपको सी पॉइंट लगाना है या फिर थोड़ा इधर या उधर हो सकता है, तो आप उसको माप लेना है और बतलाना है। जैसे यहाँ पे बतलाया गया है, यहाँ पे पूछ रहा है कि A B equal to A C plus C B, तो ए सी, ए सी फर्स्ट में ये लेते हैं, तो A C equal to three centimetre हो गया, और बी सी या सी बी एक ही बात है, C B equal to three centimetre. तो फिर ए बी, ए बी क्या हो गया, इन दोनों को जोड़ देते हैं, तो A B equal to three centimetre plus three centimetre, three plus three equal to six centimetre. तो मतलब ए सी और सी बी को ऐड करते हैं तो ए बी प्राप्त होता है, यहाँ पे ऐसे ही पता चल रहा है। इसीलिए सी जो है वो मिड पॉइंट हो जाएगा क्योंकि दोनों में कॉमन है। यहाँ पे देख रहे हैं ए से सी चला, फिर सी से बी चला, तो ये मिड पॉइंट हो जाएगा, इसके बीचों बीच हो जाएगा। यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा गया है कि is A B equal to A C plus C B, तो यहाँ पे हम लोगों को मिल रहा है A B equal to A C plus C B, ये बिल्कुल सही है। तो हम इसको लिख सकते हैं एस। सबसे पहले हम लिखेंगे एस तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं S because C is between A B, C जो है ए बी के बीच में है, इधर उधर कहीं भी रह सकता है, इसीलिए A B equal to A C plus B C. तो ये इसका आंसर में हम लिख सकते हैं। ये हो गया क्वेश्चन नंबर सी कंप्लीट हो गया। यहाँ पे नोट में दिया हुआ था if A B C are any three points on a line such that A C plus C B. यहाँ पे बतलाया गया था नोट्स में कि इस तरह से हम लोग को लाइन बनाना है, ए से सी बनाना है, यहाँ पे पॉइंट लिए ए से सी बनाना है, जैसे यहाँ ए सी रख दिए और फिर सी से बी बनाना है, सी से फिर बी बनाना है, इस तरह से यहाँ बी पॉइंट रख लिए। तो इसी तरह से हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व किए हैं। यहाँ पे इसी तरह का फिगर बना हुआ है, इसलिए यहाँ पे नोट्स में एक्चुअली एक हिंट बतलाया जाता है कि आप इस तरह से बना सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में यहाँ पे क्या कह रहा है, if A B C are three points on a line such that A B C एक लाइन में तीन पॉइंट्स दिए हुए हैं और इस प्रकार से दिए हुए हैं, A B equal to five centimetre और बी सी मतलब ए से बी चलना है और फिर बी से सी चलना है equal to three centimetre and A C equal to eight centimetre. अगर ए बी हम खींचते हैं और फिर बी से सी खींचते हैं फाइव सेंटीमीटर और थ्री सेंटीमीटर, तो ए सी निश्चित रूप से एट सेंटीमीटर हो जाएगा। तो यहाँ एट सेंटीमीटर दिखाया गया है। Which one of them lies between the other two, मतलब कौन सा पॉइंट जो है दो दूसरे पॉइंट्स के बीच में, दूसरे पॉइंट जो दिया हुआ है उसके बीच में आएगा, तो कौन सा पॉइंट होगा। तो इसको हम लोग बना लेते हैं यहाँ पे। एक्चुअली यहाँ पे आप लोगों को क्वेश्चन दिख नहीं पाएगा, तो यहाँ पे मैं क्वेश्चन नंबर फोर ले लेता हूँ, आपको ऐसे ही समझ में आ जाएगा। छोटा सा क्वेश्चन है ये। ए बी सी एक लाइन सेगमेंट लेने के लिए कह रहा है, तो यहाँ पे हम लाइन सेगमेंट ले लेते हैं इस तरह से। फर्स्ट में बोल रहा है ए बी एक पॉइंट, और यहाँ पे ए बी ये कितना बोल रहा है फाइव सेंटीमीटर, तो यहाँ से यहाँ फाइव सेंटीमीटर ये हो गया, यहाँ तक हो गया। उसके बाद फिर बी से सी थ्री सेंटीमीटर, मतलब ये छोटा लेना है यहाँ तक, तो ये हो गया सी, तो यहाँ पे ये हो गया थ्री सेंटीमीटर, थ्री सेंटीमीटर। और A C, A C equal to हम लोग देख रहे हैं five plus three equal to eight centimetre, तो ए सी दिया हुआ है, यहाँ पे सब कुछ तो बना हुआ है, A B equal to five centimetre, B C equal to three centimetre और A C equal to eight centimetre. तो यहाँ पे करना क्या है, कौन सा पॉइंट बीच में आ रहा है ये पूछ रहा है, तो यहाँ पे इसका आंसर हम शॉर्ट में दे सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, पॉइंट बी, पॉइंट बी हम इसका आंसर दे सकते हैं और ये इसका आंसर हो जाएगा। कंप्लीट हो गया। यहाँ पे दोनों बी जो है कॉमन आ रहा है इन दोनों में, इसीलिए बी जो है बीच वाला पॉइंट बिटवीन इस इन दोनों के बीच में पॉइंट हो जाएगा। ये हो गया इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं क्या कह रहा है इसमें। Question number five, verify whether D is the mid point of A G. यहाँ पे वेरीफाई करने के लिए बोल रहा है कि डी ए जी के बीच में, बिल्कुल बीचों बीच में मिड पॉइंट में है या नहीं है। तो ए कहाँ है, यहाँ पे है, और जी कहाँ है, यहाँ पे है। तो यहाँ पे यूनिट्स बांट दिया गया है, मान के चलिए कि एक सेंटीमीटर हो सकता है, एक इंच हो सकता है, इस तरह से कोई भी यूनिट बांट दिया गया है। इक्वल इक्वल यूनिट चल रहा है यहाँ पे। तो यहाँ वन से लेते हैं टू थ्री फोर, मतलब यहाँ से चलेंगे वन, यहाँ से चलना वन टू थ्री, तो ये थ्री यूनिट आ रहा है। और फिर यहाँ से अगर हम चलते हैं वन टू थ्री, तो यहाँ भी थ्री यूनिट आ रहा है, दोनों में सेम यूनिट्स आ रहा है, इसीलिए डी जो है वो मिड पॉइंट है ए जी का। तो इसका हम सिर्फ क्या लिख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ पे लिखते हैं एस, सबसे पहले एस, इस प्रकार से हम इसका आंसर दे सकते हैं S D is the mid point of A G because A to D, A to D three units, यहाँ से यहाँ तक थ्री यूनिट्स होता है, एंड डी टू जी और डी से जी ऑल्सो थ्री यूनिट्स, और यहाँ भी तीन यूनिट्स होता है, इसीलिए डी ए जी का मिड पॉइंट है। कंप्लीट हो गया। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स, उसी तरह का क्वेश्चन आगे भी दिया हुआ है। If B is the mid point of A C, A C का मिड पॉइंट बी है, and C is the mid point of B D, और सी बी डी का मिड पॉइंट है, वेयर जहाँ पे A B C D lie on a straight line, जहाँ पे एक सीधी लाइन पे A B C D points बने हुए हैं, से Y A B equal to C D, तो फिर मतलब कि ए बी सी डी के बराबर क्यों है। तो यहाँ पे इसका एक पिक्चर बना लेते हैं। सबसे पहले क्या कह रहा है, A C B mid point A C का, तो हम यहाँ पे एक लाइन लेते हैं। सबसे पहले ए से शुरू होगा, ए, और एक पॉइंट देते हैं यहाँ पे, यहाँ पे एक पॉइंट देते हैं सी, और इसका मिड पॉइंट मतलब बीच में, बिल्कुल बीचों बीच जो है वो बी है। ए सी का मिड पॉइंट बी है, और यहाँ पे क्या दिया हुआ है आगे में, और सी मिड पॉइंट है किसका, बी डी, तो बी और आगे एक पॉइंट लेते हैं डी, यहाँ पे एक पॉइंट ले लिए, तो बी ए सी का मिड पॉइंट है और सी बी डी का मिड पॉइंट है, यहाँ पे जैसा कि बतला रहा है, और सभी एक लाइन, स्ट्रेट लाइन मतलब सीधी रेखा पे ये सारे पॉइंट हैं। तो यहाँ पे ए बी मतलब ये, ये पॉइंट जो है और ये जो है, ये दोनों इक्वल है, क्यों कह सकते हैं कि इक्वल है? तो यहाँ पे सारे यूनिट जो है इक्वल यूनिट है, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ, सारे इक्वल है। तो इसीलिए यहाँ पे भी एक यूनिट होता है और ए बी से ए से बी एक यूनिट होता है और यहाँ सी से डी भी एक यूनिट होता है। तो ये दोनों का लेंथ जो है इक्वल होगा। तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर में ए बी दिखा सकते हैं हम लोग, A B equal to C D, A B equal to C D, यहाँ पे जैसे कि क्वेश्चन में दिया हुआ है इक्वल है, क्यों है, यहाँ because लिख देते हैं, because. तो इस प्रकार से इसका आंसर हम दे सकते हैं A B equal to C D because measurement of each point is one unit. एक पॉइंट यहाँ से यहाँ सभी पॉइंट जो है एक यूनिट है, मतलब इक्वल है, इसीलिए A B equal to C D होगा। तो इसका आंसर हम इस प्रकार से लिख सकते हैं। लास्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, एक कुछ ड्रॉ करने के लिए कह रहा है, draw five triangles. Five triangles, एक दो ट्रायंगल्स को ड्रॉ करके भी आप इसको जान सकते हैं। The measure their sides, check in each case if the sum of the lengths of any two sides. आप मतलब चार पांच ट्रायंगल्स बना लेते हैं और उसको नापते हैं, फिर क्या होता है, फिर चेक कीजिए ऑफ एनी टू साइड्स, दो साइड का लेंथ को जोड़ते हैं, is always less than the third side. किसी भी ट्रायंगल का दो साइड को अगर हम ऐड करते हैं तो वह तीसरे साइड जो है, ट्रायंगल का तीसरा साइड है, उससे बड़ा होगा। अब यहाँ पे एक ट्रायंगल ड्रॉ कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन लेते हैं यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर सेवन और एक ट्रायंगल ड्रॉ कर लेते हैं। यहाँ पे अगर मापते हैं तो यहाँ दो साइड्स को अगर ऐड करते हैं, suppose A B plus B C कितना हो जाएगा, ए बी हो गया two centimetre plus B C हो गया four centimetre equal to six centimetre हो गया। तो ये जो है सिक्स सेंटीमीटर ए सी से हमेशा बड़ा होगा। तो ये जो है हमेशा दो साइड से तीसरा साइड छोटा होता है, तो इसीलिए हम इसका आंसर लिख सकते हैं। अब यहाँ पे जो नंबर, यहाँ पे जो वर्ड्स दिया हुआ है उसी तरह से आप इसका आंसर लिख सकते हैं ताकि आपको लिखने में प्रॉब्लम ना हो। इस तरह से इसका आंसर दे सकते हैं। आप कई सारे ट्रायंगल बना के इसको माप के देख सकते हैं, इसी तरह से होता है। तीसरा ट्रायंगल जो होता है, दो ट्रायंगल्स को अगर ऐड करते हैं तो तीसरा ट्रायंगल हमेशा छोटा होगा, ये दोनों ट्रायंगल के ऐड जो है इससे बड़ा होगा। तो यहाँ पे इसी तरह से जिस तरह से क्वेश्चन दिया हुआ है उसी तरह का आप देख लीजिए, वर्ड्स मैंने उसी तरह का यूज किया हुआ है। The sum of the lengths of any two sides of a triangle is never less than the third side. किसी भी ट्रायंगल का दो साइड को ऐड करने के बाद उसका जो सम मिलता है वो तीसरे ट्रायंगल तीसरे साइड से छोटा कभी नहीं होता है। यहाँ पे कहने का ये मतलब है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे एक्सरसाइज 5.1 पूरी तरह कंप्लीट हो जाता है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। इसके अगले एक्सरसाइज को सॉल्व करने के लिए हम नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।